Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 14.2 से क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। फैक्टराइज। यहाँ पे एक्सप्रेशंस दे रखी हैं आपको, इन्हें आपको फैक्टराइज करना है। अब इस क्वेश्चन के अंदर आपकी आइडेंटिटी थ्री का यूज होगा। यहाँ जो भी आप क्वेश्चंस देखेंगे ना, उनकी form a square minus b square की फॉर्म बन जाएगी और उसके दो फैक्टर्स होते हैं, ए प्लस बी और ए माइनस बी। बस आपको ये पहचानना है कि आप अपनी टर्म्स को इस फॉर्म में कैसे लाते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। देखिए four p square minus nine q square. Four p square कब आएगा? जब मैं टू पी को टू पी से मल्टीप्लाई करूंगा तो फोर पी स्क्वायर आ जाएगा, यानी four p square two p का होल स्क्वायर है। माइनस इसी तरह से नाइन क्यू स्क्वायर कब आएगा? जब मैं थ्री क्यू को थ्री क्यू से मल्टीप्लाई करूंगा तो नाइन क्यू का स्क्वायर आ जाएगा। तो ये जो नाइन क्यू स्क्वायर है ये थ्री क्यू का होल स्क्वायर है। बस इसी फॉर्म में हमें अपने सम को बनाना है। तो अब ये जो फॉर्म है ना, ये बन गई है a square minus b square. यहाँ पे ए से मतलब है पहला नंबर और बी से मतलब है दूसरी टर्म जो दूसरी वाली है, और इनके बीच में माइनस है, और इन पे अगर होल स्क्वायर है तो फिर ये एक्सपेंशन बन जाती है, यानी इससे आपके दो फैक्टर्स बन जाते हैं ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो यहां मेरे दो फैक्टर्स बनेंगे two p plus three q और two p minus three q. बस इसी तरह से आपको आगे के क्वेश्चंस करने हैं। सेकंड क्वेश्चन पे ध्यान दें, sixty three a square minus one hundred twelve b square. अब यहां पर ए स्क्वायर और बी स्क्वायर तो मुझे दिख रहा है कि ये होल स्क्वायर की फॉर्म में है, लेकिन 63 किसी का स्क्वायर नहीं होता, 112 भी किसी का स्क्वायर नहीं होता। तो यहां क्या करेंगे, कुछ कॉमन निकालेंगे। अब कॉमन का हमें तब पता चलेगा जब हम इनके प्राइम फैक्टर्स करते हैं। मैं 63 के प्राइम फैक्टर्स करता हूं तो 63 को 3 से डिवाइड करेंगे तो 21 आएगा, 3 से करेंगे तो 7 आएगा, 7 से करेंगे तो 1 आएगा। तो 63 के प्राइम फैक्टर्स होते हैं 3 इंटू थ्री इंटू सेवन, और ये ए स्क्वायर है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। माइनस 112 के प्राइम फैक्टर्स मैं करता हूँ, 2 से जाएगा ये तो 56 आएगा, ये 2 से जाके 28 आएगा, और 2 से जाके ये 14 आएगा, 2 से जाके ये 7 आएगा, 7 1 से 7 से ही जाता है। तो इसके आ गए हैं two into two into two into two और इंटू में ये 7 और यहाँ पे बी स्क्वायर है। अब देखता हूं मैं इनमें क्या चीज कॉमन आ रही है। देखिए 7 दिख रहा है आपको दोनों में, तो 7 ये कॉमन आ गया, 7 कॉमन आ गया, और यहां से three into three a square, तो three into three a square का मतलब हुआ थ्री ए का ये होल स्क्वायर हो गया, माइनस यहां से 7 बाहर आ गया। यहां मुझे अगर होल स्क्वायर बनाना है तो मैं देखता हूं कि टू टू ज़ार फोर हो गया और ये टू टू ज़ार फोर हो गया, अलग अलग कर लिया मैंने, ये फोर और ये फोर, यानी फोर फोर ज़ार, ये दो चीजें हो गई, तो फोर तो ये हो गया और बी स्क्वायर ये बी का होल स्क्वायर हो गया। इस तरह से आपको इसमें बनाना पड़ेगा। अंदर अंदर जो बच गया है ना आपका थ्री इंटू थ्री यानी थ्री का होल स्क्वायर, ये इन टू को मैंने फोर बना लिया क्योंकि मुझे तो स्क्वायर की फॉर्म में चाहिए ना, तो इन चार टू का मैंने दो फोर बना लिए। बस अब ये सेवन हो गया। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये A square minus B square वाली टर्म बन गई है। तो इसके दो फैक्टर्स आएंगे, एक तो three A plus four B हो जाएगा और एक three A minus four B हो जाएगा। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन यहां कर देते हैं नीचे, छोटा सा क्वेश्चन है, फोर्टी नाइन एक्स स्क्वायर, ये किसका स्क्वायर होगा, seven x into seven x, seven seven ज़ा फोर्टी नाइन और ये एक्स स्क्वायर, तो ये सेवन एक्स का होल स्क्वायर होगा, minus thirty six, six six ज़ा थर्टी सिक्स होता है, तो ये सिक्स का होल स्क्वायर हो गया। बस ये मेरा ए हो गया, ये मेरा बी हो गया, और A square minus B square होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी। आप आइडेंटिटी भी चाहे तो यहाँ पे लिख सकते हैं, एग्जाम में आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। A square minus B square is equal to A plus B और A minus B. Fourth part पे देखिए, फोर्थ पार्ट भी आपका जो है ना इसी के जैसा है, सेकंड पार्ट जैसा ही। इसमें 16 और 144, ये आपका कुछ कुछ इसके अंदर 16 स्क्वायर होता है और 144 भी होता है 12 का, लेकिन x5 और x3 ये तो स्क्वायर नहीं हो रहे, तो इसमें भी हम कुछ कॉमन ले लेंगे। कॉमन लेके ना ये सवाल आसान हो जाएगा। तो कॉमन लेते हैं तो 16 के पीएफ मैं करता हूँ तो टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार, सॉरी ये टू से करना है मेरे को, टू टू ज़ार फोर और फोर टू ज़ार एट और एट टू ज़ार सिक्सटीन, और एक्स फाइव है यहाँ पे, मैं एक्स फाइव लिख लेता हूँ। वन फोर्टी फोर के पीएफ में यहाँ निकाल के दिखा देता हूँ। टू से करेंगे सेवेंटी टू आएगा, टू से करेंगे थर्टी सिक्स आएगा, टू से करेंगे एटीन आएगा, टू से करेंगे नाइन आएगा, और ये थ्री से जाएगा थ्री आएगा, थ्री से जाके ये वन आ गया। तो यहाँ पे टू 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 टू, चार बार तो टू है और दो बार है यहाँ पर थ्री, और ये एक्स की थ्री भी है। अभी बिल्कुल प्राइम फैक्टर्स हो गए हैं, जो चीज़ भी इनमें कॉमन होगी ना बिल्कुल साफ साफ आपको दिखाई दे जाएगी। यहाँ मुझे ये चार बार टू दिख रहे हैं और यहाँ पर भी ये चार बार टू है, तो यानी टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, एट टू ज़ार सिक्सटीन, तो दोनों टर्म के अंदर सिक्सटीन कॉमन है। यहाँ एक्स फाइव है, यहाँ एक्स थ्री है, तो थ्री तो दोनों के अंदर है, यहाँ भी एक्स थ्री है, यहाँ भी एक्स थ्री है, तो एक्स थ्री मेरा कॉमन आ रहा है, एक्स थ्री को मैंने कॉमन ले लिया। अब फर्स्ट टर्म में से ध्यान देंगे कि बचेगा क्या। देखिए सारे के सारे जो नंबर है वो तो बाहर आ गए, एक्स फाइव है यहाँ, एक्स थ्री आ गए, तो सिर्फ यहाँ पे एक्स टू बच गया, ये माइनस का माइनस, और इधर एक्स थ्री थे, एक्स थ्री ही बाहर आ गए और ये वाले सारे टू बाहर आ गए, तो सिर्फ ये थ्री और थ्री बच गया, थ्री इंटू थ्री यानी कि थ्री का स्क्वायर। बस बाहर की चीज़ से अब आपको मतलब नहीं है, ये सिर्फ कॉपी होती रहेगी क्योंकि जो फॉर्मूला है वो आपका यहाँ पे लग रहा है एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर। तो ये जब एक्सपेंशन होगी तो एक्स प्लस थ्री और एक्स माइनस थ्री, ये इसके फैक्टर्स हो गए। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पार्ट करते हैं। फिफ्थ पार्ट के अंदर आपको ब्रैकेट के अंदर दो दो टर्म्स दे रखी हैं, लेकिन है ये इसी फॉर्म का, जो फॉर्म है इसकी वो यही है, A square minus B square की ही शक्ल का दिख रहा होगा आपको ये। और इसके ये दो फैक्टर्स बनते हैं ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो यहाँ हमारे लिए जो ए है ना वो ये पूरा का पूरा है और जो बी है वो ये पूरा है, यानी L plus M A है, L minus M B है। तो इनको हमें एक फैक्टर के अंदर तो प्लस करना है, एक फैक्टर के अंदर माइनस करना है। तो पहले हम प्लस कर लेते हैं। तो ये लिया मैंने L plus M, मुझे प्लस करना है इसके साथ ये वाला फैक्टर। तो ब्रैकेट में लिखूंगा मैं, ब्रैकेट में लिखने का जो पर्पस है वो ये है ताकि साइन में गलती ना हो। पहले तो मैं जस्ट लिख के ही दिखाऊंगा। अब दूसरे ब्रैकेट के अंदर L plus M minus और ये वाली B की वैल्यू L minus M। अब इसे सिंप्लीफाई करेंगे, ब्रैकेट से बाहर निकालते हैं L plus M, ये प्लस है ना, प्लस L plus L ही हो गया और प्लस और माइनस मिलके माइनस हो गया और ये m का m। अगले ब्रैकेट में L plus M as it is है, माइनस L से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस L हो गया और माइनस माइनस m से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस माइनस प्लस हो गया और ये m हो गया। अब यहाँ पे माइनस एम और प्लस एम ये आपस में कट गए, तो इस ब्रैकेट के अंदर L plus L आ गया यानी कि टू एल आ गया। यहाँ पे माइनस एल और प्लस एल ये आपस में कट गए, यहाँ m plus M बच गया यानी कि दो बार m बच गया, टू एम लिख देंगे इसको। अब नंबर नंबर का प्रोडक्ट करें तो टू टू ज़ार फोर हो गया और L और m हो गया, ये इसका आंसर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट थोड़ा सा और भी कॉम्प्लिकेटेड है। इसमें पहले तो आपके ये जो चीज़ है ना इसके अंदर एक आइडेंटिटी लगेगी, आइडेंटिटी लग के ये एक होल स्क्वायर की फॉर्म में आ जाएगा। अब फर्स्ट क्वेश्चन जो आपने किया है ना उसके अंदर वो जो दो आइडेंटिटीज आपकी यूज हुई हैं ये वाली, वही एग्जैक्टली यहां भी लगेगी। ये जो एक्सपेंशन दिख रही है ना आपको, ये दिख रही है इस फॉर्म की, A square plus B square बीच में माइनस टू ए बी। यहाँ पे भी एग्जैक्टली यही हो रहा है। ए और बी जो है ना यहाँ पे, वो है आपका एक्स और वाई। तो एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर है ये वाली चीज, और माइनस ये z तो है ही होल स्क्वायर की फॉर्म में। बस अब इसकी जो फॉर्म है वो ये बन गई है। यहाँ a आपका पूरा का पूरा x माइनस वाई है और b आपका है z। तो एक बार इनको प्लस कर देंगे एक ब्रैकेट में, एक बार माइनस कर देंगे। तो पहले मैं प्लस करता हूं, x माइनस वाई में मुझे प्लस करना है ये z, और दूसरे ब्रैकेट में x माइनस वाई में मुझे माइनस करना है ये z। बस ये इसके दो फैक्टर्स हो गए। तो ये दो क्वेश्चंस थोड़े से अलग हैं, आपको ध्यान भी देना होगा क्योंकि कहीं पे भी कोई भी चीज़ यूज हो सकती है जितनी भी आपकी आइडेंटिटीज हैं। आपको फॉर्म बनानी है क्वेश्चन की तो उसकी प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी। सिक्स पार्ट ये बहुत आसान है, nine x square y square minus sixteen. अच्छा, मैंने सेवन्थ पहले कर दिया फाइव के बाद, ध्यान रखना आप। सिक्स्थ पार्ट ये है, ये छोटा सा क्वेश्चन है, nine x square y square. तो nine x square y square आपका आएगा तब जब थ्री एक्स और थ्री वाई, यहाँ भी एक्स हो और यहाँ सॉरी एक्स के ऊपर भी टू हो और वाई के ऊपर भी टू हो। देखिए एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर तो दिख रहे हैं साफ साफ है, यहाँ पे सिर्फ थ्री को देखना है आपको कि नाइन है ना जो, वो किसका स्क्वायर बन रहा है, थ्री का बन रहा है, थ्री, और एक्स स्क्वायर बनेगा एक्स का और वाई स्क्वायर बनेगा वाई का होल स्क्वायर। तो three x y, three x y into three x y जब करेंगे ना तो थ्री थ्री ज़ा नाइन और एक्स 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 स्क्वायर और y into y y square, तब जाकर ये चीज़ बनेगी। तो हमें ये बनाना पड़ेगा। ये हमारा ए बन गया, यानी कि पहला नंबर माइनस सिक्सटीन तो बहुत सिंपल है, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन होता है, तो ये फोर का होल स्क्वायर हो गया। अब फॉर्म यही बन गई ऊपर वाली, ये ए मेरा बन गया है ये थ्री एक्स और बी मेरा बन गया है फोर। अब एक बार इनको प्लस करना है ब्रैकेट में, एक बार माइनस करना है, तो three x y plus four और three x y minus four, ये दो इसके फैक्टर्स बन गए। एट्थ क्वेश्चन इसमें सबसे अलग है, सबसे इंपॉर्टेंट भी यही है, दिखने में थोड़ा मुश्किल लग रहा होगा लेकिन बहुत आसान है। इसमें क्या है, जो फर्स्ट टर्म है ना, ये 25 ए स्क्वायर, ये 5a का होल स्क्वायर हो गया, और आगे के जो तीन टर्म्स है ना, इन तीन टर्म्स के अंदर आपको कुछ कॉमन लेके आइडेंटिटी लगानी है। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि b और c, b स्क्वायर और c स्क्वायर है और बीच में bc है, तो इस तरह की फॉर्म बन रही है क्वेश्चन की ये वाली, वो या आपका ये जो तीन टर्म्स हैं इनमें से ही बन पाएगी।
अब इनमें मैं कुछ कॉमन लेता हूं अगर, तो माइनस में कॉमन मेरे को लेना पड़ेगा, क्योंकि जो स्क्वायर वाली टर्म होती है ना वो कभी माइनस नहीं होती है, और यहाँ ये दोनों ही माइनस में है, तो मैं इस माइनस को कॉमन ले लेता हूं। और अब ब्रैकेट शुरुआत करेंगे, ब्रैकेट के अंदर फोर बी स्क्वायर, अब ये प्लस हो गया, यहां से माइनस कॉमन लिया तो ये माइनस, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होते हैं तो एक माइनस बाहर आ गया तो ये अब माइनस में हो जाएगी टर्म ट्वेंटी एट बी सी, और ये माइनस बाहर आ गया तो ये प्लस हो गया। ऐसा करने से क्या हुआ कि जो स्क्वायर वाली टर्म्स है ना वो पॉजिटिव हो गई और बीच वाली टर्म नेगेटिव होगी। बीच वाली टर्म आपकी नेगेटिव हो सकती है, स्क्वायर वाली टर्म्स कभी भी नेगेटिव नहीं होनी चाहिए। तो फाइव ए स्क्वायर को मैं एज इट इज कॉपी कर दूंगा और माइनस का माइनस। अब इसमें मुझे ध्यान लगाना है, मैंने फर्स्ट क्वेश्चन किया था ना, उसमें ये वाली जो दो आइडेंटिटीज है इनका यूज किया था, एग्जैक्टली वही यहां पे भी होगा। अब वही सारा काम होगा यहां पे भी। फोर बी स्क्वायर होता है टू बी का होल स्क्वायर और फोर्टी नाइन सी स्क्वायर होता है सेवन सी का होल स्क्वायर, और बीच में मुझे करना होता है माइनस है ना तो माइनस लिखूंगा, टू का टू, और ए और बी बस यहां पे पुट करने होते हैं। ए मेरा टू बी है और बी है मेरा सेवन सी, तो ये A square plus B square minus two A B की फॉर्म बन गई। और ये जो फॉर्म होती है ये सिंपली होती है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो फाइव ए स्क्वायर मैं एज इट इज कॉपी कर रहा हूं यहां पे, माइनस, अब इतने सारे को, इस सारे को मैं लिख सकता हूं A minus B whole square की फॉर्म में। ए मेरा है यहां पे टू बी और माइनस है तो माइनस लिखूंगा, और बी है सेवन सी, ये इसका होल स्क्वायर। अब आप देख रहे हैं कि ये फॉर्म बिल्कुल यही बन गई है, A square minus B square. यहां मेरा जो ए है वो पूरा फाइव ए है और जो बी है वो पूरा का पूरा ये ब्रैकेट की वैल्यू है two B minus seven C. अब इनको मुझे एक बार प्लस करना है एक ब्रैकेट में, एक बार माइनस करना है। तो पहले मैं फाइव ए प्लस और two B minus seven C, ये मैंने प्लस कर दिया। अब मैं माइनस कर दूंगा फाइव ए माइनस, अच्छा माइनस में मैं क्या करूंगा, प्लस तो मैंने डायरेक्ट कर दिया क्योंकि प्लस में साइन तो चेंज होते नहीं है, लेकिन माइनस में मुझे ध्यान रखना पड़ेगा कि मैं पहले इसको ना ब्रैकेट में लूंगा, two B minus seven C. Bracket में लेने का पर्पस क्या है वो भी देखना आप, क्योंकि ब्रैकेट की वजह से ना ये माइनस ना ये साइन चेंज कर देगा। फाइव ए अब माइनस टू बी से टकराएगा तो माइनस का टू बी हो गया, और माइनस इंटू माइनस यहां टकराएगा तो ये प्लस हो गया और ये सेवन सी हो गया।
तो जब भी आपको माइनस के आगे कोई ब्रैकेट की वैल्यू लगानी हो ना तो पूरा का पूरा पहले ब्रैकेट लगा के उसके आगे माइनस में लगाना, फिर उसको प्रोडक्ट करके अलग से फिर दिखाना पड़ेगा। प्लस में ऐसी कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि प्लस में साइन आपका चेंज नहीं होता है। तो five a plus two b ये सिंपली मैंने ऐसे कॉपी कर दिया। तो इसके ये दो फैक्टर्स बन गए। क्वेश्चन खत्म। इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।